गंगा घाट के पास उस समय अफरात अफरी के स्थिती बन गई जब कहीं से गंगा नदी में सेकणों क्वेंटल तर्बूज बह कर आ गया गंगा नदी में बह रहे इन तर्बूजों को पहले तो लोग समझ ही नहीं पाए लोगों को लगा कि कोई अनोखी चीज बहती हुई जा रही है मगर जब कुछ तर्बूज नदी किनारे पहुँचे तब लोगों ने जाना कि ये तो तर्बूज है जिसकी खबर जंगल में आग की तरह पूरे क्शेत्र में फैल गई देखते ही देखते सेकडों की संक्या में लोगों की भीड गंगा नदी किनारे जुट गई लोग गंगा नदी में चलांग लगा कर तर्बूज को लूटने लगे और फिर नदी किनारे पूरे क्शेत्र में सिर्फ तर्बूज ही तर्बूज फैल गई बेगु सराय में यास तूफान के बाद विभिन गंगा घाटों में तर्बूस के बहने का वीडियो वारल हो रहा है तेगरा प्रिखन के दोलारपूर पंचैत के पूर्व सर्पंच राकेश कुमार ने कहा की सोन नदी समेथ बेगु सराय से वैशाली हाजिपूर तक गंगा किनारे तर्बूस की खेती होती है तूफान के दोरान किसानों की फसल बरबाद होकर गंगा में गिर गई जो अब बहेकर बिगु सराय के स्विमरिया, मधुरापूर, अयुद्या गंगा नदी में काफी संख्या में बहे रही है जिसे लोग जान जोखी में डाल कर निकालेने में लगे हैं गंगा का पानी पीने से या फिर गंगा के कटाओं में गिर करके उनका जान जा सकता है, कभी भी उनके स्वास्त परसर पर सकता है ये किसानों का जो भी तारबुज गंगा में बहा है उससे काफी परदूसन का खतरा बर गया है बता दें कि यास तूफान के दोरान गंगा किनारे लगे तर्बूज की फसल काफी संख्या में बरबाद हुई है तेज हवा और बारिश में तर्बूज बहे कर गंगा नदी में बहे गए हैं तर्बूज बहेते देख काफी संख्या में लोग नाव के साहरे गंगा से तर्ब पंजाब केसरी टीवी के लिए बेगूसराय से संतोष की रिपोर्ट